NSUI द्वारा जिला मुख्याले धर्मजाला में कॉलेज स्टूडेंट्स को प्रमोट करने सहित फीस्ट माफी की मांग उठाई है इस दरान NSUI के प्रदीशा ध्यक्ष छतर सिंग ठाकुर के नितरतब में विरोध प्रदर्शिन करते हुए प्रशासन के माधिम से CM जैराम ठाकुर को ग्यापन भेजा गया प्रदेशा ध्यक्ष छतर सिंग ठाको ने कहा कि स्टूडेंट्स देश का भविश्य हैं कोई experimental केट नहीं जिन पर प्रयोग किया जाए उन्होंने कहा कि हम पिछले दो माँ से स्टूडेंट्स को प्रमोट करने की मांग कर रहे हैं IIT महरास्टर राज्यस्तान तेलंगाना 36 गर पंजाब और हर्याना सरकारें स्टूडेंट्स को प्रमोट कर सकते हैं तो हिमाचल में क्यों नहीं किया जा सकते स्टूडेंट्स देश का भविश्य है ना कि experimental कीट जिन पर प्रयोग किया जाए परिक्षा के दुरान यदि कोई संक्रमित स्टूडेंट आ गया तो अन्ने स्टूडेंट्स को भी संक्रमन की संभाव ना बढ़ेगी हमारी मांग है कि प्रफंब दुत्तिवर्श के स्टूडेंट्स MIB बिना परिक्षा और final year के स्टूडेंट्स को दस फीज दी अतिरिक्त अंक देकर प्रमोट किया जाए, हमारी मांग है कि परदेश सरकार करोना के संकट को देखते हुए स्टूरेंट्स की छे मां की फीज भी माफ करे प्रदेश गौवर्मेंट, राजयस्थान, चतिसगर, तेलंगाना, इवन पंजाब और हर्याना, सभी छात्रों को प्रमोट कर सकते हैं, क्यों यह दिकार हमारे छात्रों से चीना जा रहा है, मैं आपके माधियम से बताना चाता हूँ कि छात्र जो है, इस देश का बविश्य यह कोई एक्सपेरिमेंटल किट नहीं, जिसके उपर परियोग किया जाए, यदि एक छात्र, सक्रमित छात्र प्रिक्षा केंदर में आता है, उसके साथ-साथ, वहां पर जितने भी छात्र है, उनको भी सक्रमित की संभावना बढ़ेगी, और इतना ही नहीं, जब वह छात इसके साथ-साथ, आप जानते हैं कि जिस तरह से क्रोना की बैश्विक स्थिती में, लोगों के रोजगार खतम हो गए हैं, कामदंदे चले गए हैं, लोगों के पास आज की डिट में राशन के लिए पैसे नहीं है, हम चाहते हैं कि परदेश सरकार छे महीने का जो है, वह पर करोना की बैश्विकम हमारी है, यहां पर परदेश सरकार 18% चात्रों के उपर अथिरिक्त बोज डाल रही है, हम चाहते हैं कि परदेश सरकार जल्द से जल्द हमारी जो मांगे हैं, उनको सविकार करें, चात्रों के हित के लिए सविकार करें, अगर परदेश सरकार हमा ही मा चल जाएने सुए